नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए विडियो में वेलकम अगर आप यह जानना चाहते हैं कि टाटा वर्सिस टेसला को टक्कर देने की तयारी में टाटा ग्रूप क्या है तो यह विडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है टाटा मोटर्स की योजना देश में किफायती इलेक्ट्रिक कार बनाने की है इसके लिए कमपनी संभावित स्ट्रैट्जिक पार्टनर्स या इन्वेस्टर्स से जरूरी पूझी जुटाने की संभावनाएं तटोल रही है दुनिया के तीसरे सबसे बड़े रईस एलन मस्क की इलेक्ट्रिक कार कमपनी टेसला भारत में अपना कारोबार शुरू करने जा रही है कमपनी ने भारत में स्टाफ की भरती भी शुरू कर दी है कम्पनी की नजर दुनिया में तेजी से उभरते इंडियन कार मार्केट पर है इस बीच टेसला को कड़ी टककर देने के लिए देश की दिगज आटो कम्पनी टाटा मोटर्स ने भी अपनी तयारी शुरू कर दी है टाटा मोटर्स की योजना देश में किफायती इलेक्ट्रिक कार इवी बनाने की है इसके लिए कम्पनी संभावित स्ट्रेट्जिक पार्टनर्स या इन्वेस्टर्स से जरूरी पूझी जुटाने की संभावनाएं टटोल रही है मामले की जानकारी रखने वाली शीश अधिकारियों का कहना है कि अभी इस बारे में शुरूआती बातचीक चल रही है पिछले साल मार्च में टाटा मोटर्स के बोर्ड ने पैसेंजर विकल बिजनस को अलग करने की योजना को मनजूरी दी थी अधिकारियों का कहना है कि टाटा ग्रूप को अपने इलेक्ट्रिक विकल ईवी बिजनस के वैलिवेशन को लेकर काफी उम्मीदे हैं लेकिन इसे पूरा करने के लिए उसे ज्यादा वॉल्यूम दिखाने की जरूरत होगी ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि टाटा मोटर्स ने चीन की दिगज आटो कमपनी को पैसेंजर विकल बिजनस में स्ट्रेटिक पार्टनर बनाने के लिए बात की है कमपनी के एक जानकार ने कहा कि पैसेंजर विकल बिजनस के लिए स्ट्रेटिक पार्टनर या फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स पर बात चल रही है और इलेक्ट्रिक विकल सेगमेंट को ग्रोथ का मजबूत इंजन माना जा रहा है माना जा रहा है कि मॉर्गन स्टैंड ले और जेपी मॉर्गन को प्रस्तावित योजना के लिए इन्वेस्ट्मेंट बैंकर बनाया गया है पैंसेजन विकल बिजनस को अलग करने के लिए टाटा मोटर्स को शेरधारकों की मनजूरी मिल चुकी है और अब उसे नैशनल कमपनी लौ ट्राइब्यूनल कमपनी को उम्मीद है कि यह प्रक्रिया सितंबर तिमाही के अंत तक पूरी हो जाएगी Reliance Securities के Head of Research मितुल शाह के मुताबिक टाटा मोटर्स स्ट्रेटिक इन्वेस्टर्स से साजेदारी की तलाश में है कमपनी अपना कर्स कम करना चाहती है और अगले दो से तीन साल में यह जीरो पर आ सकता है जून 2020 के अंत तक PV Division का घाटा 11,173 करोड रुपए था जबकि इसका Valuation 9,417 करोड रुपए था कमपनी ने अपनी इलेक्टरिक कारों की कीमत पेट्रोल डीजल कारों से 15 से 20 की सदी अधिक रखी है शाह ने कहा कि टाटा मोटर्स की इलेक्टरिक कारों की कीमत प्रतिसपर्धी है जिससे कमपनी को अतिरिक्ट फायदा मिलता है टाटा मोटर्स ने कहा कि इससे टाटा ग्रूप की अन्य कमपनियों जैसे टाटा पावर, चार्जिंग इंफ्रस्ट्रक्चर, टाटा ओटो कॉंप बैटरी पैक केमिकल्स, लीथियम आयन सेल और टाटा फाइनेंस फाइनेंस फाइनेंसिंग आप्शन को फाइदा होगा मुझे उम्मीद है कि टाटा वर्सेस टेसला को टककर देने की तयारी के बारे में पता चल गया होगा अगर आपको इसके अलावा और भी स्वाल है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपका सवाल की पूरी रिपलाई देने की कोशिश करूंगा दोस्तों अगर हमारी विडियो आपको पसंद आई तो इस विडियो को सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर शेयर करना ना भूलें थैंस फॉर वॉचिन दिस विडियो